चलिए स्टार्ट करते हैं। आज क्लास है, ये कौन सी क्लास है, नंबर बता दो। 0008 क्लास, ठीक है। हमारे सामने एक क्वेश्चन गिवन है और अब जो क्वेश्चन गिवन है, हाँ जी आप इधर बैठेंगे, सीधा सीधे बैठेंगे। तो क्वेश्चन गिवन है, हमें पढ़ लेते हैं पहले एक बार क्वेश्चन, उसके बाद देखते हैं क्या डाउट रहता है। कहता है the balance sheet of H limited. सबसे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जो कि मैं यहाँ अंडरलाइन कर रहा हूँ, जैसे कि 31 मार्च 2020 ये डेट है, as follow balance sheet given है। आगे कहता है यानी 31 मार्च 2020 का है, याद रखिए इसको। The share were purchase by H limited and S limited on 30 September. इसका मतलब जो यहाँ पे ये शेयर खरीदा है वो 30 सितंबर का है और 19 है और ये 19 है। तो पहले मैं वर्किंग नोट कर लूंगा, फिर बैलेंस शीट बनाना होगा ना कंबाइन, तो मैं थोड़ा जल्दी करने के लिए क्या करूंगा, इसी के साइड यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करके मैं बना दूंगा, ठीक है ना, ताकि मेरा थोड़ा टाइम भी बच जाए और आपको समझ में आ जाएगा सारा। मेन तो है कि इसके अंदर के आइटम को समझना। तो सर यहाँ पे कहने का क्या मतलब है इसका और क्या कह रहा है वो देख लेते हैं हम। कहने का मतलब है यहाँ कि मैं पूरे साल का पहले डेटा तैयार कर लेता हूँ। ये हमारा पूरा साल है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, ये पूरा साल है। और जो ईयर स्टार्ट हुआ है वो कब से स्टार्ट हुआ है सर? ईयर जो हमारा स्टार्ट हुआ है ना वो हुआ है 1/4/2019 और ईयर जो एंड हुआ है वो हुआ है 31/3/2020। और कंपनी को 30 सितंबर को खरीदा गया है। मीन सर कंपनी को जो खरीदा गया है ना वो मिड में कहीं इस डेट पे कंपनी को खरीदा गया है। अब इस डेट पे खरीदने की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपको एक बात का मुझे जवाब दीजिए, एक बात का मुझे जवाब दीजिएगा कि यहाँ पे दो हिस्से आ गए हमारे पास, अगर ध्यान से देखें ना, हमारे पास दो पार्टीशन आ गया। एक ही इस डेट पे तो कंपनी को खरीद लिया गया, इस डेट से पहले अकेले अकेले थे दोनों, तो यहां से यहां तक का जो हिस्सा है और एक हिस्सा जो जनरेट हो रहा है वो यहां से लेके यहां तक का हिस्सा जनरेट हो रहा है, ठीक है। यहां के प्रॉफिट पे एक ही का अधिकार है और यहां के प्रॉफिट पे दो लोगों का अधिकार है। समझ में आ रहा है इतनी छोटी सी बात, ठीक है। चलिए और क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ते जाते हैं। कहता है कि 1 अप्रैल को 19 में लॉस था कंपनी के पास 3000 का, एस लिमिटेड के पास, और एस लिमिटेड के पास यानी इस डेट पे मेरा कोई लॉस था, और लॉस कितने का था, 3000 रुपए का, which was written off out of the profit earned during the year। इस सेंटेंस का मतलब है जो कि हमने साल के दौरान प्रॉफिट कमाया है। अगर आपको यहां कोई दिख रहा है प्रॉफिट कमाया है तो सर सरप्लस देखिए आप कितने कमा लिए हमने, 1800। तो इसके अंदर एडजस्टमेंट करने के बाद है, यानी यहां पे 3 का लॉस था, 3 का लॉस होने के बाद हमने क्या किया, हमने अपना काम रोका थोड़ी ना, काम को हमने जारी रखा और हम यहां से काम करते गए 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 करते गए, और इस डेट पे जब हम पहुंचे लास्ट वाले डेट पे, तो हमने एक रिजल्ट दिया कि अब जाके कहीं 1800 का क्या हुआ, यही कहानी है ना। तो इसका मतलब सर पहले तो आप यहां से यहां तक जो भी मेहनत किया था आपने, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक के मेहनत में सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो आपने पहले ये 3000 रुपए का जो लॉस है, जो ये आपका 3000 रुपए का लॉस है, पहले तो इसको कवर किया, तब जाके कहीं आप इस प्रॉफिट पे आए। तो सर यहां से यहां तक आने में अगर आपको दिख रहा है कि हमारा प्रॉफिट 1800 है, तो ये सिर्फ दिख रहा है 1800, लेकिन एक्चुअल अर्न की बात करें, यहां से यहां तक अर्निंग बताइए कितने का अर्निंग किया है, 4800। पहले ये बताइए सब बच्चों को क्लियर है कैसे, कितने का अर्निंग किया है हमने, क्योंकि पहले सारा लॉस हमने क्या करा, कवर किया होगा 3000। हम मेहनत करते गए मेहनत करते गए, 3000 लॉस कवर किया, तो अब जीरो पे आ गए, यानी कमा लिया 3000, तभी तो जीरो पे आए। उसके बाद फिर मेहनत करते गए मेहनत करते गए, तो कहाँ पहुंचे हम, 1800। इसका मतलब टोटल कमाई कितनी हो गई यहां से यहां तक। सर जब ये 4800 रुपीज की कमाई आप कह रहे हो कि यहां से यहां पूरे साल की है, तो इसका मतलब यहां से यहां तक का प्रॉफिट रहा होगा कुछ, यहां से यहां तक का प्रॉफिट रहा होगा कुछ, 2400, और यहां से यहां तक का प्रॉफिट रहा होगा कुछ 2400, तभी तो 4800 हुआ। इस वाले प्रॉफिट को मैं नाम दूंगा प्री वाला, और ये वाला प्रॉफिट है पोस्ट वाला। इसे एग्री करते हैं। पुराना लॉस तो चल ही रहा है हमारा 3000 रुपए का। Prepare consolidated balance sheet and etcetera, सारी बातें बोली है, वो हम कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। तो चलिए अब हमें जो काम करना है, क्या करना है सर? रिजर्व कोई है क्या हमारे पास? रिजर्व तो सर है ही नहीं, सिर्फ प्रॉफिट प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट को कर लेते हैं। सरप्लस, यानी सरप्लस के दो हिस्से हो जाएंगे, और एक हो जाएगा प्री के हिस्से में, एक हो जाएगा पोस्ट के हिस्से में। तो सरप्लस में सर दो पार्ट आ गए, एक आ गया हमारा प्री और एक आ गया हमारा पोस्ट। सर प्री में कितना आएगा? पहले तो मैं कमाई की बात कर लूं, और एक बात बताना मुझे, जो लॉस है वो भी कब का माना जाएगा, प्री का पोस्ट का? प्री में दो चीजें आ गई, एक तो सर पुराना लॉसेस भी है, और एक कितने का अर्निंग है हमारा, 2400 का अर्निंग है। तो यहां पे देखा जाए तो प्री में दो थिंक आ गए हमारे, एक हम लॉस पे भी बात करने वाले हैं और एक बात करने वाले हैं किसके ऊपर, प्रॉफिट के ऊपर। तो अल्टीमेटली देखा जाए, या फिर मैं नेट में बोलूं प्री में क्या रहा सर, अगर मैं नेट प्री की बात करूं तो मैं ऐसे ले लेता हूं, नेट प्री की बात करते हैं तो सर नेट प्री में क्या था सर, 3000 रुपए का लॉस था प्री में, और कमाई कितने का था, 2400 रुपए का क्या था, कमाई था। अल्टीमेटली देखा जाए तो प्री के अंदर हमारा 600 रुपए का प्रॉफिट हुआ है, ये देखिए, हाँ सॉरी 600 रुपए का लॉस आया प्री में। यानी देखो पहले प्री हमारा 3000 रुपए का लॉस तो था ही, जो कि कहता है ऑलरेडी एडजस्टेड कर चुके हैं, ठीक है, 3000 का लॉस था, और अर्निंग हमने पूरे साल के दौरान कितना कमा लिया हमने, 4800, और 4800 में से देखा जाए तो 2400 आधे हिस्से का हो जाएगा। मैंने दो दो आधा आधा क्यों किया, क्योंकि 30 सितंबर जो डेट आ रहा है ना, ये वाला जो डेट आ रहा है ना आपका 30 सितंबर, और वो साल का आधा हिस्सा है, इसलिए इसको दो पार्ट में बांट लिया। अब प्री की बात करते हैं। प्री की कमाई मतलब अप्रैल से लेके 30 सितंबर तक की कमाई 2400, पुराना लॉस 3000, अल्टीमेटली अभी भी प्री में स्टिल लॉस में है। कितने का लॉस में है? पोस्ट की बात करते हैं। पोस्ट के अंदर तो लॉस होगा ही नहीं, तो पोस्ट के अंदर सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट रह गया, और प्रॉफिट कितने का है हमारा, 2400। तो सर प्री के अंदर देखा जाए क्वेश्चन में कितने होल्डर हैं, कितने खरीदे हैं, तो क्वेश्चन में कहता है सिर्फ कितने शेयर खरीदे इसने, 4000 थे, कितने इसके पास 6000। इसका मतलब यहाँ पे जो रेशो बनेगा, रेशो बनेगा 4000 तो होल्डिंग का और 2000 सब्सिडरी का। 4000 किसका, होल्डिंग का, क्या, हाँ MI, subsidiary मतलब MI कह लेते हैं। तो ये H का है हिस्से में और ये S यानी MI। और रेशो देखें तो क्या आ जाएगा 2:1, यानी ये 600 रुपए दो लोगों में बट जाएंगे। 2:1 में बटेगा तो 2:1 की बात करें तो 400 का लॉस यहां आ गया और 200 का लॉस यहां आ गया। सर ये भी दो हिस्से में बटेगा, किस किस में बटेगा, 2400 को अगर हम बांटते हैं तो कितने आ जाएंगे, 1600 रुपए का प्रॉफिट और 800 रुपए का प्रॉफिट। सर अगर बात करते हो आप ये है क्या, तो ये है प्रॉफिट प्री और पोस्ट। अब मुझे बताइए पोस्ट वाला प्रॉफिट होल्डिंग के लिए कहाँ जाएगा, उसके रिजर्व में। प्री वाला प्रॉफिट होल्डिंग के लिए होता है यूज कॉस्ट ऑफ कंट्रोल। एक वर्ड और यूज कर रहा हूं कॉस्ट ऑफ कंट्रोल, जिसमें कॉस्ट ऑफ कंट्रोल का मतलब है गुडविल या कैपिटल रिजर्व निकालना, जिसको COC भी बोल देते हैं, तो कॉस्ट ऑफ कंट्रोल। तो सर ये वाला देखिए, अब मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि कौन सा होल्डिंग का है कौन सा सब्सिडरी का। ये किसका है हमारा, दिख रहा है हर किसी को, ये हमारा होल्डिंग का, या मैं थोड़ा सा, चलिए ये होल्डिंग का है और ये आप बोलते हैं MI, तो MI लिख देता हूं। अगेन ये होल्डिंग का और ये MI का है, ठीक है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट का। यहां तक कोई समस्या? अब हमें क्या निकलना है, MI, goodwill या कुछ भी, सारी चीजें तो ले चुके हैं, MI या गुडविल। एक बार दोबारा 2:1 कैसे आया, ओके 2:1 कैसे आया ये काट के दिखा देते हैं। ये 4000 और 2000 समझ में आया है पहले हर किसी को, तो 4000 और 2000 को मैंने काट दिया है। 4000 और 2000 को काटेंगे तो 3 0 से 3 0 कैंसिल, 4 और 2 और ये आ गया 2:1 और काट पीट के बस ऐसे आया। सर ये 4000 कैसे आया, 4000 क्वेश्चन के अंदर गिवन था, टोटल 6000 में से होल्डिंग के हिस्से का 4 है तो MI वाले हिस्से का कितना बचेगा 2000, यही रेशियो निकला है, ठीक है। वही बता रहा हूं मैं, 4000 और 2000 ही। अरे 4000 ये देखो आपको दे रखा है यहाँ पे, और आपके पास टोटल शेयर सब्सिडरी का कितना है 6000, 6000 में से अगर 4000 होल्डिंग के पास है तो सब्सिडरी के पास 2 बचा, तो रेशियो बन गया 4 2 और काट पीट के 2:1, ठीक है ना। तो मैं इसे इरेज कर देता हूँ।
मैं साइड में लिख देता हूं, रेशो हो गया 2:1, ठीक है। इन सबको बांट लिया। अब हमारा मुद्दे की बात है, हम सबसे पहले निकाल लेते हैं सीओसी, कॉस्ट ऑफ कंट्रोल, इसको बोलते हैं सीओसी। सीओसी में क्या क्या देखा जाएगा सर? सीओसी में दो तीन बातों का ध्यान रखना है, जैसे equity share capital. Sir equity share capital जो था उसका 4000, क्लियर। और सर अब सीओसी में ये प्री वाला होगा, पोस्ट वाला कुछ नहीं आएगा। तो यहां पे इसके हिस्से में आया था सर लॉस, कितना लॉस आ गया इसके हिस्से में? 400 रुपए। मींस इसके पास तो बचा कितना? 3600 रुपए का इसके पास सामान आया है। 4 का शेयर तो आया, 600 का 400 का साथ के साथ लॉस भी आ गया, तो 3600 का सामान आया। पेमेंट कितना किया इसने? 4000। तो अगर इसने 4000 रुपए का पेमेंट कर दिया है तो अल्टीमेटली 3600 के सामान के बदले ये पेमेंट कर रहा है, यानी इसने क्या करा, इन्वेस्ट किया है। तो यहां पे आप क्या बताओगे सर, 400 रुपए का क्या आ गया? चेक करिए, आप चेक करिए, 400 का क्या है? गुडविल। अब क्या निकाल लें, साइड में मैं एमआई निकाल लेता हूं, जिसको विजुअल नहीं है दिखा दूंगा, आप वॉइस आप ध्यान से सुनते रहिए। एमआई निकाल लेते हैं साइड में और बैलेंस शीट भी बना देंगे, मैंने इसलिए स्पेस बना लिया, इसको इधर कर देंगे नहीं तो। एमआई निकालते हैं। एमआई वालों का क्या होगा सर? इक्विटी शेयर कैपिटल होगा। कितने होंगे सर इक्विटी शेयर? 2000। और सर प्रॉफिट भी होगा। अब प्रॉफिट की अगर आपने बात की है सर, तो ये वाला लॉस और ये 800 और 200 अल्टीमेटली कितने जुड़ेंगे? 600 रुपए नेट करके, क्योंकि 200 का लॉस और ये, तो ये कितना आ गया हमारा एमआई का 2600। बहुत सिंपल है, मेन फंडा यहीं पे रुका हुआ है इस वाले पॉइंट में। ये समझ में आ गया, ये बांटा, कुछ दिक्कत नहीं है। बताइए, ये 2600 एमआई आ गया, कोई दिक्कत? एमआई निकाल दिया 2600, कोई दिक्कत? क्या हुआ 1600 एच का 1600 तो कहीं लिखा ही नहीं मैंने। प्रॉफिट 1600 ये लिखा हुआ है, आपने पूरी क्लास ली नहीं। ये जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस में, क्यों आएगा? पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी उसके लिए, ठीक है ना। तो अब बात करें यहाँ पे, ये क्लियर हो गया एमआई। बैलेंस शीट बनाने की बात करते हैं, तो मैंने कहा सर बैलेंस शीट यहीं बना देता हूं मैं फटाफट तोड़ मरोड़ के।
तो बैलेंस शीट किसी का दिक्कत है तो बताइएगा आप। मैं यही बैलेंस शीट थोड़ा सा ना इसको इधर कर देते हैं। मैं कोशिश ये है कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा काम कंप्लीट करूं, बस मेरा आज का एजेंडा ये है, क्योंकि एक फिर कॉमन डेट्स का भी क्वेश्चन ले लेंगे, फिर डिविडेंड का भी कर लेंगे, यानी आज वाले क्वेश्चन के बाद मैक्सिमम क्वेश्चन आप कर पाओगे। ये बैलेंस शीट के लिए मैंने लाइन ड्रॉ कर दिया, इसको साफ कर देते हैं ताकि आपके लिए आपको आसानी हो थोड़ा समझने में। मैंने सिर्फ एक थोड़ा सा काम किया है टाइम बचाने के लिए, समझ में आ जाएगा। साइड में बैलेंस शीट बनाना है तो सबसे पहले इस वाले शेयर कैपिटल का तो कोई रोल ही नहीं होता, सब्सिडरी वाले का, सब्सिडरी वाले का शेयर कैपिटल का कोई रोल नहीं होता है। तो सर किसका रोल होगा? सिर्फ और सिर्फ शेयर कैपिटल में आ जाएगा 10,000। अब बात करते हैं रिजर्व एंड सरप्लस। यहां मैं लिखता भी जाऊंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। रिजर्व एंड सरप्लस में 4,000 मेरे वाला, ठीक है, और दूसरे का तो है ही नहीं और कोई काम भी नहीं है मुद्दे का, तो ये अकेला आ जाएगा कितने का बताइए? 4,000। सरप्लस में थोड़ी सी कहानी घूम जाएगी। सरप्लस की बात करें तो मेरा कितना है 4, और मैंने अभी बताया कि ये वाला आ जाएगा 1,600, क्योंकि पोस्ट वाला प्रॉफिट तो मेरे ही रिजर्व एंड सरप्लस का पार्ट होगा। तो कितने आ गए टोटल? 5,600 रुपए आ गए ये 5,600। क्रेडिटर जुड़ जाएगा 4,200। तो आप, मैं ये वाला पता है क्यों कर रहा हूं मैं इस तरीके से, आपको भी पता लगे कि सर इसके अंदर होल्डिंग सब्सिडरी वाले चैप्टर में एमआई और कैपिटल रिजर्व या गुडविल का रोल रहता है। बाकी बैलेंस शीट तो देखो टेप रहा हूं मैं, ऐसे आप पुरानी बैलेंस शीट बनाओगे जो क्वेश्चन पेपर में आओगे, साइड में लाइन खींचा और वैसे वैसे आपने लिख दिया, और जो चीजें के अंदर मैं माइनस प्लस कर रहा हूं उसके लिए सिंपली आपने एक नोट बनाया और तैयारी कर दी, ठीक है ना। चलिए इसके बाद करंट प्रॉपर्टी कोई फर्क ही नहीं है जी, 26,000। सर यहाँ पे नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, इसके अंदर एक पार्ट और ऐड हो जाएगा। क्या ऐड होगा? गुडविल। मेरे पास स्पेस नहीं है लेकिन मैं थोड़ा सा लिख देता हूं और आप समझ जाइएगा। यहाँ पे हमारा गुडविल आ जाएगा इंटेंजिबल एसेट्स, और सर जो गुडविल आएगा वो गुडविल कितने का आ जाएगा, मैं अलग मार्कर से लिख देता हूँ, 400 रुपए का ये रहा गुडविल, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। एक लाइन ऐड हो। नीचे करंट इन्वेस्टमेंट ये तो आएगा ही नहीं, क्योंकि आपको पता है कि इन्वेस्टमेंट और शेयर कैपिटल आपस में क्या हो जाते हैं, कैंसिल। टोटल कर लेते हैं जी सर, टोटल करते हैं, ये आ गया 26 और ऊपर भी 26,400 आना चाहिए, 26,400। तो हमारा पर्पस सॉल्व हो गया और हमारा आंसर भी बिल्कुल क्या माना गया, एक्यूरेट। ये सर क्या है, ये है कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट। चलिए थोड़ा इसको हम अभी रुकिए, डाउट लेते हैं। जिन जिन बच्चों का अब डाउट होगा मैं लूँगा, क्योंकि एक क्वेश्चन करा दिया ना मैंने जल्दी से। चलिए अभी डाउट लेते हैं। अरे हाँ, एमआई तो रह गया, बच्चे बता रहे हैं, आपने ध्यान ही नहीं दिया। कैसे बता दिया, रुक जाइए रुक जाइए, समझ गया मैंने, पढ़ लिया। एमआई रह गया, एमआई तो आएगा। एमआई कहाँ आता है, जस्ट इसके नीचे, ये मैं लाइन खींच रहा हूं और यहाँ एमआई कैसे मैच कर दिया आपने। एमआई कितना था, 2600, एमआई है 2600। अभी लिख रहे हैं, रुक जाइए, एडजस्ट कर देते हैं। चलो सही करा आपने, याद दिला दिया, आप चेक कर लीजिए 2600। अब देखिए टोटल आ रहा है भी या नहीं आ रहा। गुडविल 400 लिख लिया, गुडविल 400 राघव। अभी बताते हैं गुडविल कैसे समझ में नहीं आया। अभी मैं हैंड रेज का भी ऑप्शन अभी एनेबल करता हूँ, रुक जाइए बस 5 मिनट। बताइए आया नहीं है टोटल, मैच है ना। चलिए अब जिस जिसका रह गया हैंड रेज से उनके डाउट ले लेते हैं, करिए जिनका रह गया।